Hello my dear students, welcome to Taran Sir Classes. आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास ट्वेल्थ की पॉलिटिकल साइंस की बुक कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स का chapter number three NEW CENTRES OF POWER, जो कि एक नया नाम है अल्टरनेटिव सेंटर्स ऑफ पावर का। और न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्वेश्चंस आपको दिए जाने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं कुछ एक पेजेस मैंने यहाँ मेंशन किए जो कि एनसीईआरटी बुक से ही लिए गए हैं, और उसके अलावा कुछ आपको डाटा न्यू मिलेगा जो कि रेफरेंस मटेरियल से लिया गया है। तो जो सार्क पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनमें आप सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे, when did SAARC come into being. SAARC जो है कब इस्टेब्लिश हुआ? तो ऑप्शन आपके सामने है इन 1986, 1987, 1985 या फिर 1979। तो look at the options very carefully and you have to give the right answer बच्चों। और यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? और बच्चों यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन सी, 1985 में सार्क की जो है स्थापना हुई थी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 52 के लिए। Why did SAARC not have much success? ऐसा क्या रीजन था कि सार्क की जो है उसको ज़्यादा सक्सेस नहीं मिली? तो ऑप्शन आपके सामने है due to persisting economic differences या due to persisting political differences या फिर due to persisting regional differences. तो ये रीजन हो सकता है जो कि सार्क के मेंबर हैं उनमें या तो इकोनॉमिक डिफरेंसेस रहे होंगे या पॉलिटिकल डिफरेंसेस रहे होंगे या फिर उनके जो रीजनल डिफरेंसेस थे जिसकी वजह से सार्क जो है उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर है option B, due to persisting political differences की वजह से सार्क को वैसी सक्सेस नहीं मिली। अब चलते हैं क्वेश्चन 53 के लिए। Why did SAARC members sign the SAFTA यानी South Asian free trade area, उन्होंने इस एग्रीमेंट को क्यों साइन किया था? तो ऑप्शन आपके सामने है it promise the formation of free trade zone for the whole of the South Asia, या फिर कहें it promise the formation of free trade zone for the whole of Asia. तो दो ही ऑप्शन आपको दिए गए हैं और एक यहां पर राइट आंसर है। तो बताइए यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों? यहां राइट आंसर है option A, it promised the formation of free trade zone for the whole of South Asia. Option A is the right answer. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 54 के लिए। When was the SAFTA agreement sign? ये एग्रीमेंट कब साइन किया गया था? तो options are very clear in 2002, 2003, 2004 या फिर 2005। तो बच्चों ये एग्रीमेंट जो साइन किया गया था ये साइन किया गया था इन 2004। लेकिन ये भी बता दूं बच्चों कि ये आ, कहते हैं कि इफेक्ट में आया था 1 जनवरी 2006 में, लेकिन इसको साइन किया गया था 2004 में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 के लिए। Who is the key की प्लेयर? की प्लेयर कौन से होते हैं? जो मेन प्लेयर होते हैं। यहाँ पर साउथ एशियन पॉलिटिक्स के अंदर कौन है? चाइना या फिर यूएसए या फिर दोनों ही हैं। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर है option C, both A and B जो है, चाइना भी है और यूएसए भी है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 56 के लिए। What is Russia's GDP currently in the world? अगर आज की डेट में देखें तो रशिया की जीडीपी क्या है? तो सेवन्थ है, एट्थ है, नाइन्थ है या फिर इलेवेंथ है।
तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर है जो रशिया की जीडीपी है वो इलेवेंथ है अगर वर्ल्ड की बात करें। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 57 के लिए। For permanent members of UN Security Council what other name is being used, यानी जो परमानेंट मेंबर्स हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के लिए उनका एक दूसरा नाम भी यूज किया जाता है, वो क्या है? Powerful members, PM permanent members, या फिर हम कहें पी फाइव। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तीन ऑप्शन आपके सामने गिवन है और उन्हें कहा जाता है पी फाइव, क्योंकि वहां पर जो यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल की बात करें तो वहां जो परमानेंट मेंबर्स हैं वो सिर्फ पांच ही हैं, इसलिए वहां पर पी फाइव यूज किया जाता है। अब देखते हैं ब्रिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस क्या हैं। तो आपके सामने पहले तो ये बता दूं जो ब्रिक्स है it refers to Brazil, Russia, India, China and South Africa respectively. लेकिन यहाँ क्वेश्चन नंबर 58 में बताना है when was BRICS founded in India. In fact मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा मॉडिफाई कर रहा हूं बच्चों, when was BRICS founded and where. तो ऑप्शंस आपके सामने है 2005 रशिया, 2006 रशिया, 2007 रशिया या फिर 2008 रशिया में जो है इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी। तो बच्चों यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन बी, जो ब्रिक्स की स्टैब्लिशमेंट हुई थी 2006 में हुई थी रशिया में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 59 के लिए। When did South Africa become the member of BRIC, यानी एस एस यहाँ पर मिसिंग है, इसका मतलब ब्रिक का मेंबर जब साउथ अफ्रीका बना तो उसके बाद इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा, लेकिन वो कब बना था मेंबर? तो 2009, 2010, 2011 या फिर 2012 में। तो जो साउथ अफ्रीका ब्रिक्स का मेंबर बना, ब्रिक का वो बना था 2009 में। अब चलते हैं बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। When was the 11th conference of the BRICS concluded in Brazil? तो जैसा कि आप देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है कि जब इलेवेंथ कॉन्फ्रेंस हुई थी ब्रिक्स की या कब हुई थी, ब्राज़ील के अंदर हुई थी, और ऑप्शंस आपके सामने हैं इन 2018, 2019, 2020 या फिर 2017 में। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर है जो आ, वो इलेवेंथ कॉन्फ्रेंस हुई थी ब्रिक्स की, वो हुई थी ब्राज़ील के अंदर 2019 में। Option B is the right answer. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 60 के लिए। Who chaired the 11th conference of the BRICS concluded in Brazil in 2019? तो उस जो हम कह सकते हैं कॉन्फ्रेंस को, इलेवेंथ कॉन्फ्रेंस को जो है चेयर्ड का मतलब होता है जो वहां पर मेन हेड था वो कौन था। ऑप्शन आपके सामने है ब्राजीलियन पीएम जियो बोल्सोनारो या फिर हम कहें ब्राजीलियन प्रेसिडेंट जियो बोल्सोनारो। तो टू ही ऑप्शंस आपके सामने हैं, लेकिन राइट आंसर आपको देना है यहाँ पर, और करेक्ट आंसर है option B Brazilian president Jair Bolsonaro जो है उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस को चेयर्ड किया था जो कि ब्राजील में हुई थी 2019 में। अब चलते हैं क्वेश्चन 62 के लिए। When did India and Russia enter into a new treaty of friendship and cooperation? अब देखिए जो हम फर्स्ट ट्रीटी की बात करते हैं वो सभी को याद है 1971 में हुई और वो 20 इयर्स के लिए हुई थी, लेकिन सेकंड ट्रीटी कब हुई थी इंडिया और रशिया की जो दोस्ती की ही थी? तो ऑप्शन आपके सामने है In January 1993, in January 1992, 1991। तो तीन ऑप्शंस हैं और राइट आंसर आपको देना है यहाँ पर बच्चों, और यहाँ करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इन जनवरी 1993 में वो ट्रीटी हुई थी, जिसे हम कह सकते हैं new treaty of friendship and cooperation. अब चलते हैं क्वेश्चन 63 के लिए। तो यहाँ पर बताइए, when did India and Russia enter into a bilateral military technical cooperation agreement. अब बायलेटरल क्या होता है, जहाँ पर दो कंट्री आपस में मिलजुल के बातचीत करती हैं मिलिट्री और टेक्निकल कोऑपरेशन को लेकर। जब एग्रीमेंट साइन हुआ इंडिया और रशिया में, वो कब हुआ था? तो ऑप्शन है 1995, 1994, 1996। और यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन बी, 1994 में वो एग्रीमेंट साइन हुआ था, जिसे हम bilateral military technical cooperation agreement कह सकते हैं, और इंडिया और रशिया के बीच में। अब देखिए, when did India and Israel establish full diplomatic relations. India और इसराइल के बीच में अच्छे डिप्लोमेटिक रिलेशंस कब से स्टार्ट हुए? 1995, 1996, 1993 या फिर 1992। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? यहाँ पर करेक्ट आंसर है 1992। और तब से लेकर आज तक जो है बायलेटरल रिलेशनशिप जो है दोनों कंट्री के बीच में काफ़ी अच्छे रहे हैं, चाहे वो इकोनॉमिक, मिलिट्री, एग्रीकल्चरल या फिर पॉलिटिकल लेवल्स की बात करें तो। अब चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर, अ, 65 के लिए। The key to growing India Israel ties are, यानी जो इंडिया और इसराइल के बीच के रिलेशन की जो मेन पॉइंट है जिस पे डिस्कशन या डिबेट इनकी आपस में जो है बातचीत होती रहती है, तो ऑप्शन क्या है? वो डिफेंस है, रिलीजन है, ट्रेड है या फिर पॉलिटिक्स है। तो बच्चों यहाँ पर है correct answer option A, defence को लेकर ये काफी एक दूसरे के साथ बातचीत करते रहते हैं। अ, क्वेश्चन नंबर 66 है, China and India were involve in border conflict in the year. ये बड़ा इजी क्वेश्चन है बच्चों, और यहाँ राइट ऑप्शन है 1960, 1962, 1965 या 1967। तो यहाँ पर बच्चों राइट आंसर है ऑप्शन बी, 1962 में इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर को लेकर डिस्प्यूट हुआ था। क्वेश्चन नंबर 67 है, diplomatic relations between India and China were downgraded until, यानी कब से कहें कि इंडिया और चाइना के रिलेशन जो है डाउनग्रेडेड हुए, तो 1978, 1976, 1974 या फिर 1972। तो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर क्या है? यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, 1976 से जो है इनके रिलेशंस काफी, काफी डाउनग्रेड हुए, खराब हुए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 68 के लिए। राजीव गांधी की जो विजिट है चाइना में वो कब हुई थी? दिसंबर में हुई थी, इन द ईयर। तो ऑप्शन है 1966, 1977, 1988 या फिर 1986। तो बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, 88 में वो इनकी विजिट हुई थी चाइना के अंदर राजीव गांधी जी की। तो बच्चों इन्हीं क्वेश्चंस के साथ इस वीडियो को, इस पार्ट को यहाँ स्टॉप करूंगा। I hope so these questions will definitely help you lot. So thank you really very much for watching Taran Sir Classes। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को विजिट नहीं किया तो जरूर कीजिएगा। क्लास ट्वेल्थ की इंग्लिश, हिस्ट्री, ज्योग्राफी के सभी MCQs अवेलेबल हैं वहां पर और फिजिकल एजुकेशन की भी बिगनिंग हो चुकी है। So thank you and have very nice day.